हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आप सभी का आपके अपने YouTube channel sociology with Sangeeta में मैं संगीता स्वागत करती हूं। और इस चैनल के माध्यम से हम लोग SOCIOLOGY के कॉम्पिटिटिव एग्जाम के प्रिपरेशन करते हैं। इस चैनल में आपको दो क्लासेस मिलती हैं, जिसमें कि मॉर्निंग के क्लास में हम लोग कवर कर रहे हैं BPSC 4.0 sociology के सिलेबस को और साथ ही साथ Bihar state UP PGT के सिलेबस को, और रात के 8 बजे आप लोगों के लिए कवर करवाया जा रहा है JHARKHAND LADY SUPERVISOR को। लेकिन आप लोगों का जो JHARKHAND LADY SUPERVISOR का एग्ज़ाम है वो नज़दीक है, तो इसके लिए जो 10 प्रैक्टिस सेट के बारे में मैं बताई थी कि आप लोग को मैं कवर करवाऊंगी, तो रात के क्लास में अगर मैं अपलोड करती हूँ तो फिर वो जो रिवीजन यूनिट वाइज हो रहा है वो सेशन को फिर मुझे बंद करना पड़ेगा। इसलिए दोपहर के 3 बजे आप लोग के लिए मैं प्रैक्टिस सेट लगा रही हूँ। आप लोग 100 क्वेश्चंस को टैकल कीजिएगा। पूरा हम लोग डिटेल्स में उसका एक्सप्लेनेशन देखेंगे कि हर एक क्वेश्चंस में क्या बोला जा रहा है, और आप लोग भी कोशिश कीजिएगा कि आंसर देने का कितने आप लोग का राइट हो रहे हैं ये भी मुझे बताइएगा। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। आज हम लोग प्रैक्टिस सेट 4 करेंगे। प्रैक्टिस सेट 3 तक का जो वीडियो है और जो सेट है उसको मैं अलग से प्ले, प्लेलिस्ट बनाकर अपलोड कर दी हूँ, आप लोग वहाँ पे जाके देखिएगा। तो आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है, हम लोग टोटल 100 क्वेश्चंस को इसमें कवर करेंगे। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है कि फैले हुए श्रोता समूह के रूप में जनता की व्याख्या किसने की है? कैसा? तो फैले हुए श्रोता समूह के रूप में जनता की व्याख्या मैकाइवर एवं पेज ने की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सामाजिक गतिशीलता को किसने क्षैतिज और उदग्र गतिशीलता के रूप में वर्णन किया है? तो सामाजिक गतिशीलता का तात्पर्य क्या होता है कि जो व्यक्ति है वो या तो एक व्यक्ति हो सकता है या फिर आपका एक से अधिक व्यक्ति होगा। तो मैंने आपको शॉर्ट वीडियो में भी बताया है, लॉन्ग वीडियो में भी बताया है कि सामाजिक गतिशीलता का क्षैतिज और उदग्र गतिशीलता का रूप में वर्णन किनके द्वारा किया गया है, तो आपके सोरोकिन महोदय हो जाएंगे, जबकि इनका जो नेम है वो यहाँ पे वर्णन नहीं है, इसलिए इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका इनमें से कोई नहीं, क्योंकि समाज जो सामाजिक गतिशीलता है वो सोरोकिन महोदय का दिया हुआ है, क्षैतिज और उदग्र का। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3, बोला जा रहा है कि भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य द्वारा काम की न्यायसंगत और मानवीय दशाओं को सुनिश्चित करने और प्रसूति सहायता को उपलब्ध है। तो क्या बोल रहा है कि प्रसूति सहायता, इसमें राज्य और काम के द्वारा, तो आपका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा अनुच्छेद 42। अनुच्छेद 42 क्या करता है कि राज्य काम की न्यायसंगत और जो मानवोचित जो दशाएं हैं इसके बारे में बता बताता है। फिर प्रसूति सहायता के लिए मतलब डिलीवरी के समय जो हेल्प है उसके संदर्भ में बात करता है। अनुच्छेद 39 जो है ये राज्य का आपका राज्य द्वारा जो वहाँ के कुछ स्पेशल जो नीति तत्व होते हैं उसके बारे में बात किया जाता है। अनुच्छेद 23 में मानव के दुर्व्यापार और जो बाल श्रम है इसका रोक के बारे में बात की जाती है। और अनुच्छेद 15 जो है ये धर्म, जाति, लिंग, जन्म स्थान ये सब में जो विभेद होता है उसको रोकने की बात की जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर पूछा जा रहा है कि SOCIOLOGY बुलेटिन क्या है? SOCIOLOGY सॉरी सोशियोलॉजिकल बुलेटिन क्या है? सोशियोलॉजिकल बुले इंडियन सोशियोलॉजिकल सोसाइटी के संदर्भ में आप लोगों ने पढ़ा होगा, मैंने आपको बताया कि थी कि जो जी एस घुरिये जी थे उनके प्रयत्न से 1952 में इंडियन सोशियोलॉजिकल सोसाइटी की स्थापना की गई थी। और ये सोशियोलॉजिकल वहीं पे स्थापना करने के बाद इस सोशियोलॉजिकल बुलेटिन जो कि क्या है, एक जर्नल है, क्या है, तो ये एक जर्नल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टेन पूछा जा रहा है कि विलासी वर्ग की अवधारणा किसने दी है? तो विलासी वर्ग की जो अवधारणा है ये वेबलन महोदय जी के द्वारा दिया गया है। विलासी वर्ग का सब, सब, शब्द का सबसे पहले प्रयोग किन्होंने किया था? तो वेबलन महोदय ने किया था अपनी पुस्तक the theory of leisure class 1999 में। और इसमें वे बताते हैं कि समाज का वह वर्ग जो भरण पोषण करने के लिए जो क्रियाएं करता है, अपना प्रत्यक्ष बिना किसी संलग्न में वो किसी अपना जो जीवन जीता है बिना किसी फॉर्मल उसको यूज़ करते हुए, तो अपना उसका अलग ही स्टेटस रहता है, मान सम्मान रहता है, तो उसको क्या बोला जाता है, विलासी वर्ग बोला जाता है। नेक्स्ट है कि बाह्य एवं आंतरिक संघर्ष की अवधारणा किनके द्वारा दी गई है? कौन सा बाह्य एवं आंतरिक संघर्ष? तो लेविस एक क्रोजर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन पूछा जा रहा है कि सांस्कृतिक प्रसार से तात्पर्य है, सांस्कृतिक प्रसार से आप क्या समझते हैं? तो सांस्कृतिक प्रसार का मतलब हो गया है कि एक समाज की सांस्कृतिक विशेषताओं को दूसरे समाज में फैला, पसार करना, फैलाव करना, ठीक है, नाम से ही पता चल रहा है। नेक्स्ट है कि प्रेम विवाह का परंपरागत नाम है। प्रेम विवाह जो अभी का है उसका परंपरागत नाम क्या है? तो गंधर्व विवाह, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यहाँ पे आपको सूची दिया गया, सूची में मिलान करने के लिए बोला जा रहा है कि कौन सा हो जाएगा आपका। तो ये जो नियंत्रण का टॉपिक है उसके अंतर्गत सोशल कंट्रोल है, उसके अंतर्गत मैंने आपको करवाया हुआ भी है कि चेतन और अचेतन, जो चेतन और अचेतन नियंत्रण है ये किनके द्वारा दिया गया है? तो ये आपका दिया गया है चेतन और अचेतन नियंत्रण कूले महोदय जी के द्वारा। सकारात्मक और नकारात्मक नियंत्रण जो है ये किम्बाल यंग जी के द्वारा। प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष नियंत्रण कार्ल मैनहिम और सत्तावादी और लोकतांत्रिक नियंत्रण लेपियर महोदय जी के द्वारा दिया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सामाजिक संरचना को क्रिया की अविरल धारा के रूप में किसने परिभाषित किया है? ठीक है, सामाजिक संरचना क्रिया की अविरल धारा के रूप में किसने किसने किया है? तो एंथनी गिडिंग्स महोदय ने किया है। किसने? एंथनी गिडिंग्स ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे बोला जा रहा है कि निम्न में से ये किसका विचार है कि सामान्य अपराधी एक मिथक है? ये कथन है, विचार बोल सकते हैं। तो ये जो कथन है ये किनका हो जाएगा? डेविड अब्राहम सेन का। नेक्स्ट है कि फैशन निश्चित रूप से परंपरा विरोधी है, ये किसने कहा है कि फैशन जो है ये निश्चित रूप से परंपरा विरोधी है, तो ई सेपिर महोदय जी का है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन पूछा जा रहा है कि नीलगिरी पहाड़ियों के टोडा जनजाति ने बहुपति विवाह अपनाया था, जिसका कारण क्या था? उनके अपनाने का, का कारण क्या था? तो वो हो जाएगा आपका कन्या हत्या। इसके कारण वहाँ पे जो महिलाओं की जो संख्या थी वो बहुत ज़्यादा कम गई थी, तो इसलिए वो जो टोडा जनजाति थे वहाँ पे बहुपता बहुपति विवाह जो ज़्यादा प्रचलन में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कि एक ही भूमिका के विभिन्न पहलुओं के बीच होने वाले संघर्ष को क्या कहा जाता है? एक ही भूमिका, उसमें बहुत सारे संघर्ष हो रहे हैं तो उसको हम लोग कहते हैं भूमिका तनाव। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पूछा जा रहा है कि किस प्रकार के संबंधों की प्रधानता द्वितीयक समय में होती है? तो जो द्वितीयक समूह होते हैं उसमें कैसा होता है? तो मेनली आपको औपचारिक संबंध देखने को, फॉर्मल रिलेशन देखने को मिलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पूछा जा रहा है कि सामान्यतः सरल समाजों में राजनीतिक संगठन का आधार क्या है? जो सरल समाज होते हैं वहाँ पे राजनीतिक संगठन किस रूप में देखने को मिलता है? तो वहाँ का जो राजनीतिक संगठन वो नातेदारी के रूप में देखने को मिलता है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन जनजाति धर्म का लक्षण नहीं है? ठीक है, जनजाति धर्म का लक्षण कौन सा नहीं है? तो टोटमवाद होगा, आत्मा का काया प्रवेश होगा, निषेध होगा, लेकिन मंदिर जो है ये जनजाति धर्म का लक्षण नहीं है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन समिति नहीं है? समिति की नहीं है की बात की जा रही है, तो बोट क्लब हो जाएगा, मजदूर संघ हो जाएगा, टेनिस क्लब हो जाएगा, लेकिन क्या बोल रहा है उद्यान में यानी पार्क में टहलते हुए कोई अगर वृद्ध व्यक्ति है तो वो तो समिति के अंग नहीं होगा ना। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन आपको पूछा जा रहा है कि सूची एक में आपका युवा गृह दिया हुआ है, सूची दो में जनजाति दिया हुआ है, तो कौन सी कौन सी जनजाति के अंतर्गत आता है, इस प्रकार का क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे सही उत्तर का चयन करने के लिए बो, बोला जा रहा है, सही उत्तर का आप चयन कीजिए कि कौन सा है। तो गीटी ओड़ा जो है वो किसका हो जाएगा? आपका हो जनजाति का। रंग भंग जो होगा ये भेटिया, गोटुल, गोंड और चेम्पो जो होगा वो नागा यानी गारो जो है ये इसका राइट आंसर नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पूछा जा रहा है कि नगर के चारों ओर घेरने वाले ग्रामीण क्षेत्र को क्या कहा जाता है? नगर के चारों ओर जो घेरने वाला ग्रामीण क्षेत्र है उसको हम लोग क्या कहते हैं? तो उसको हम लोग कहते हैं उपनगर के नाम से जानते हैं। किसे? उपनगर के नाम से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पूछा जा रहा है कि औद्योगिक समाज में कृषि, तो औद्योगिक समाज में कृषि क्या है? तो बहुत ही न्यूनतम महत्व रहता है, क्योंकि औद्योगिक समाज जो रहता है वहाँ पे मशीनों का ज़्यादा महत्व हमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू कि भारत में निम्नलिखित में से कौन 427 मान्यता प्राप्त समूह है? तो 420 को किस कौन सा है? तो वो आपका हो जाएगा अनुसूचित जनजातियाँ, कितनी है? 427, जो कि 1950 की बात की जाए तो अनुसूचित जनजातियों की संख्या 212 थी, और जब 1971 आया तो उसमें इनकी संख्या कितनी होगी? 427। क्वेश्चन नंबर 23 पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन प्रजाति का निर्धारक नहीं है? प्रजाति का निर्धारक तत्व नहीं होता है, तो उनके त्वचा का रंग, नासिका, केस ये सभी होते हैं, लेकिन जन्म स्थान या प्रजाति का निर्धारण नहीं होता है, क्योंकि प्रजाति का निर्धारण तो सिर की बनावट से, खोपड़ी का घनत्व कितना है, नासिका कितना है, कद क्या है, रक्त समूह क्या है, ये और कुछ अनिश्चित लक्षण भी होते हैं, जैसे अब मान लीजिए त्वचा का रंग हो गया, केस हो गया, आंखों का रंग हो गया, शरीर पर जो उनके बाल हो गए या होंठ का रंग कैसा है, ये सब होता है, लेकिन जन्म स्थान कोई निर्धारक तत्व नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24 पूछा जा रहा है कि सरल समाजों में राजनीतिक संस्था का निम्नलिखित में से कौन सा आधार है? जो सरल समाज होते हैं तो उसमें राजनीतिक संस्था का आधार क्या हो जाएगा? नातेदारी हो जाएगा। ठीक है, जो सामाजिक संरचना को बनाए रखने के लिए नातेदारी व्यवस्था का समाज आपका राजनीतिक संस्था में बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य करती है वो। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25 पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस तथ्य के असमान वितरण के आपका असमान वितरण को सामाजिक स्तरीकरण कहते हैं? किसको असमान वितरण को? तो शक्ति, प्रतिष्ठा, पुरस्कार, ये तीनों ही हो जाएगा। जब असमान वितरण रहेगा तभी तो समाज में स्तरीकरण अभी हमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26 पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से एक विज्ञान तथा धर्म के मध्य संबंध के बारे में सही कथन क्या है? विज्ञान और धर्म के मध्य हमें सही कथन का चयन करना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तर्क, बुद्धिवाद और अनुभववाद एक दूसरे को एक दूसरे से संयोजित होते हैं, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, एल्विन ने भारतीय जनजातियों के संदर्भ में पृथक्करण की नीति का समर्थन इस कारण से किया क्योंकि जो एल्विन थे वे संपर्क से आदिम संस्कृति का विघटन हुआ है इसके बारे में बात करते थे। ठीक है, तो एल्विन जो थे वो भारतीय जनजातियों के संदर्भ में पृथक्करण की अपनी नीति का समर्थन किए थे और इसी कारण उन्होंने बताया था कि जो बाहर लोगों के संपर्क में आने से जो जनजातीय समाज है उनकी जो संस्कृति है उसमें विघटन हो रहा है, क्योंकि उनकी अपनी संस्कृति जो क्या हो रही है वो धीरे धीरे लोप होती जा रही है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 28 पूछा जा रहा है कि न्यायाधीश द्वारा अपने पुत्र को सजा सुनाते समय की स्थिति कैसी होती है। कोई न्यायाधीश है जो कि अपने पुत्र को कर रहा है तो उसका जो हो जाएगा परिस्थिति संघर्ष हो जाएगा, क्योंकि उसको वो क्या कर रहा है कि वो न्यायाधीश होते हुए अपने पुत्र को सजा सुना सुना रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 29 कि सोशल एंड कल्चर डायनामिक्स में सांस्कृतिक व्यवस्था के तीन प्रकार किसने बताए हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सोरोकिन महोदय। सोरोकिन ने जो सांस्कृतिक व्यवस्था है इसका तीन प्रकार बताए थे। वो तीन प्रकार कौन कौन से थे? चेतनात्मक, भावात्मक और आदर्शात्मक संस्कृति, इसके संदर्भ में बात की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी पूछा जा रहा है कि सावयवी मूल्य, विशिष्ट मूल्य और सामाजिक मूल्य तथा सांस्कृतिक मूल्य, ये चार भागों में मूल्यों का विभक्त किसने किया? मूल्यों को चार भागों में किसने विभक्त किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा केन्स महोदय। किसने किया है? केन्स महोदय ने किया है। नेक्स्ट है कि कौन परिस्थिति अर्जित नहीं की जा सकती है, जिसको हम अर्जित नहीं कर सकते। तो इसमें आपका हो क्या किसको पुरोहित, पुरोहित जो होता है ये प्रदत्त परिस्थिति का उदाहरण होता है जो जन्म से ही प्राप्त होता है कि हाँ इस आपका जो पुरोहित होगा वो वंश परंपरा के अंतर्गत ही आता है, बाकी आपका धनवान, अभिनेता ये सब तो अर्जन किया जाता है ना। नेक्स्ट देखिए किस राज्य में जनजातीय संख्या अधिक है, सबसे ज़्यादा जनजातीय संख्या कहाँ देखने को मिलती है? तो मध्य प्रदेश में। और ये वाला जो क्वेश्चन था ना वो इस बार जो जून महीना में बिहार स्टेट का एग्जाम हुआ था तो उसमें भी पूछा गया था कि सबसे ज़्यादा जनजातीय संख्या कहाँ पाई जाती है, तो वो बिहार में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री पूछा जा रहा है कि सभी जादू जादू सहानुभूति मूलक हैं, इसको किस समाजशास्त्री ने कहा है? ठीक है कि सभी जो जादू हैं सहानुभूति मूलक है, तो जादू का बात जैसे आएगा फ्रेजर महोदय हो जाएगा। फ्रेजर के अनुसार जादू के उन्होंने दो भेद बताए हैं, कौन कौन से? एक अनुकरणात्मक जादू और दूसरा हो गया संक्रामक जादू। ये दोनों प्रकार के जादू को फ्रेजर ने सहानुभूति जादू कहा है, यानी सिंपैथिक मैजिक कहा है, क्योंकि इन दोनों प्रकार के जादुओं के कारण और कार्य का आपस में संबंध पाया जाता है, इसलिए इन्होंने ऐसा कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर पूछा जा रहा है कि तलाक की व्यवस्था किस अधिनियम में की गई है? जो तलाक की व्यवस्था है तो हिंदू विवाह अधिनियम के अंतर्गत विवाह विच्छेद की व्यवस्था की गई है, तो वो कौन सा हो जाएगा? 1955 का। ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव पूछा जा रहा है कि मैक्स वेबर के अनुसार पूंजीवाद निम्नलिखित में से किससे संबंध नहीं है? स्व की धार्मिक प्रतिबद्धता, कैल्विन के सिद्धांतों में विश्वास, उच्च वर्गीय मूल्य या इहलोक का वैराग्य। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा, इहलोक का वैराग्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सत्य शोधक समाज का संस्थापक निम्नलिखित में से कौन सा हो जाएगा? तो ज्योतिराव फूले जी हो जाएंगे। इन्होंने कब की थी? तो 27 सितंबर 1873 में सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी। वो महाराष्ट्र से थे और इसका उद्देश्य जो था इस जो समाज का, सत्यशोधक समाज का, कि शूद्र एवं जो अस्पृश्य जाति हैं के लोगों को विमुक्त करना, पुरोहितवाद, स्त्री पुरुष असमानता, अंधविश्वास, ये सब चीज़ों को दूर करने की बात की जाती थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 37 पूछा जा रहा है कि आपको सुमेलित करने के लिए बोला जा रहा है कि आप सुमेलित कीजिए। तो यहाँ पे देखिए पूछा जा रहा है कि जाति एक बंद व्यवस्था है, व्यवस्था के बारे में बात की जा रही है। क्वेश्चन मैंने पहले भी आपको करा, अगर जाति बंद वर्ग हो तो मजुमदार, ये व्यवस्था है तो मैक्स वेबर हो जाएगा। ठीक है, बंद अवयवी स्तरीकरण, बंद अवयवी स्तरीकरण कौन देते हैं? तो फ्रेडरिक बेली देते हैं। पूर्णतः कठोर वर्ग का चरम रूप जाति का प्रकार है। जो कठोर वर्ग का जो चरम रूप होता है उसको जाति बोला जा रहा है, गुरनार मेंडल। और स्तरण की बजाय पदक्रम की अभिव्यक्ति को हम जाति कहते हैं, ये हो जाएगा ल्यूज डूमा का। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 38 पूछा जा रहा है कि भारतीय आवासीय योजना कब बनाई गई थी? तो भारतीय आवासीय योजना जो है जिसको कि जवाहर रोजगार योजना के अंतर्गत बनाया गया था, और इंदिरा आवास योजना गरीबों की आवास से संबंधित उनकी जो आवश्यकता है उनको पूरा करने के लिए, तो ये 1985 में किया गया था। देखिए क्वेश्चन नंबर 39 में सूची एक में जनजाति है, सूची दो में उनकी विशेषताएं हैं कि कैसी है। जैसे जो भील जनजाति है तो भील जन जनजाति की विशेषता क्या हो जाएगी? तो वो बहुपत्नी प्रथा वाले होते हैं। टोडा जनजाति में बहुपति पाया जाता है। खासी जनजाति में कैसा होता है? ये मातृतंत्र होता है, मातृ प्रधान होता है। उरांव जनजाति होता है वो पितृ तंत्रात्मक यानी पितृ प्रधान होता है। ये चीज़ को ध्यान में रख ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है, कौन सा सही नहीं है इसके बारे में बात की जा रही है। तो रूस औद्योगिक क्रांति ये सही नहीं है क्योंकि रूस जो है वो बोल्शेविक क्रांति से जुड़ा हुआ है, 1917 का जुड़ा हुआ है, और औद्योगिक क्रांति से ब्रिटेन जुड़ा हुआ है। बाकी ये तीनों ही सही हैं, बाकी खाली क्योंकि दफ्तरशाही को नौकरशाही भी बोला था, सिर्फ रूस वाला ये ऑप्शन ही सही हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 41 पूछा जा रहा है कि लुइस वर्थ ने नगरवाद को तीन विशेषकों के रूप में परिभाषित किया था, निम्नलिखित में से कौन एक उनकी सूची में शामिल नहीं है? ठीक है, तो क्या हो जाएगा? गतिशीलता। क्या शामिल नहीं है? गतिशीलता हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 42 पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं बोला जा रहा है। तो आपको जानना होगा कि कहाँ पे कौन सा, जैसे मान लीजिए श्रीपुरम, श्रीपुरम जो है ये आंद्रे बेते का है, एस सी दुबे का नहीं है। यहाँ पे जो इनका आंसर दिया हुआ है एस सी दुबे का, ये श्रीपुरम नहीं है, ये चीज़ को ध्यान में रखिएगा।
एस सी दुबे का श्रीपुरम नहीं है, एस सी दुबे का क्या है? समीर पेट होगा। क्या होगा? एस सी दुबे का समीर पेट, श्रीपुरम आंध्रवेते। बाकी कैथलीन गफ का तंजोर हो जाएगा, एफ जी वेली का बीसी पाड़ा हो जाएगा, एम एन श्रीनिवास का रामपुर हो, रामपुरा हो जाएगा। ठीक है, ये चीज़ को ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 43 पूछा जा रहा है कि भूमिका का एक स्पष्टीकरण यह है कि वह क्या हो जाएगा? तो ये परिस्थिति का गतिशील पहलू है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 44 कि भारत में निम्नलिखित में से कौन से राज्य में अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षण का प्रतिशत सर्वाधिक है? किस राज्य में अनुसूचित जाति के लिए सर्वाधिक प्रतिशत हमें देखने को मिलता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु, और वहाँ पे आपको 69% देखने को मिलेगा अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षण में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 45 पूछा जा रहा है कि सूची एक में अवधारणाएं दी गई हैं, उसका अर्थ दिया गया है, तो हम लोग चलिए उसको देखते हैं। उदग्र गतिशीलता, उदग्र गतिशीलता का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि अपनी परिस्थिति में सुधार करना। ठीक है, उदग्र गतिशीलता। समस्तरीय गतिशीलता यानी परिस्थिति में नहीं अपितु भूमिका में परिवर्तन। अंतःपीढ़ी गतिशीलता जो होता है यह जैसे पुत्र की जो व्यवसायिक परिस्थिति है पिता से भिन्न होती है तो वो अंतःपीढ़ी गतिशीलता कहलाएगी। अंतरपीढ़ी गतिशीलता जो होता है वो क्या होता है कि किसी व्यक्ति के दूसरे व्यवसाय का प्रथम व्यवसाय से भिन्न होना, वो क्या हो जाएगा? अंतर हो जाएगा, अंतरपीढ़ी गतिशीलता के अंतर्गत आएगा। क्वेश्चन नंबर 46 पूछा जा रहा है कि विलिंग सहोदर रज विवाह का तात्पर्य क्या होता है? तो इसका मतलब होता है कि आपका विषमलिंगी सहोदर सहोदरजों के बच्चों का जो परस्पर विवाह होता है उसको बोला जाता है विलिंग सहोदरज विवाह। ठीक है, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 47 पूछा जा रहा है, सूची एवं सूची दो दिया गया है। जैसे आत्मदर्पण का सिद्धांत किनका है? यहाँ पे सिद्धांत के बारे में बोला गया है, तो आत्मदर्पण का सिद्धांत हो जाएगा चार्ल्स कूले। नाट्य कलात्मक परीक्षण कौन हो जाएगा? नाट्य कलात्मक परीक्षण का इरविंग गॉफमैन। सामूहिक चेतना दुर्खीम हो जाएगा, और इड ईगो और सुपर ईगो सिगमंड फ्राइड हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सिगमंड फ्राइड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48 पूछा जा रहा है कि आपको सूची एक में अवधारणाएं दी गई हैं और उसकी सूची दो में विशेषताएं दी गई हैं। जैसे यांत्रिक एकता, तो यांत्रिक एकता क्या होता है? तो ये आपका यहाँ पे हम लोग देखते हैं सामाजिक असमानता। यांत्रिक एकता क्या हो जाएगा? सामाजिक असमानता हो जाएगा प्राथमिक समूह यानी आमने सामने का संबंध, लघु समुदाय में अंतर निर्भरता होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। और कुला का मतलब क्या होता है? यहाँ पे कुला भी एक ऑप्शन में दिया हुआ है, तो कुला का मतलब हो गया उपहार विनिमय। ओके, क्वेश्चन नंबर 49 बोला जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा विवाह स्वरूप एक विदुर के अपनी पत्नी की बहन के साथ विवाह स्वरूप करने का सही प्रतिनिधित्व करता है? क्या बोल रहा है कि एक विदुर का अपनी पत्नी की बहन से विवाह, तो वो उसको क्या बोला जाएगा? उसको सोरोरेट बोला जाएगा। क्या बोला जाएगा? सोरोरेट विवाह बोला जाएगा। क्वेश्चन नंबर 50 बोला जा रहा है कि यहाँ पे आपके लेखकों के नाम दिए जा रहे हैं, उनके पुस्तकों के नाम दिए जा रहे हैं। जैसे आपका C N Chepekar, C N Chepekar की पुस्तक का नाम क्या हो जाएगा? The Parsis. S C Dubey the Kamar, D N Majumdar the Santhal study in culture change, और टी बी नायक का हो जाएगा द व्हील्स. ठीक है, इसको आप लोग याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 51 बोला जा रहा है सूची एक सूची दो दिया गया है, तो सूची दो सूची दो से मिलान करने के लिए बोला जा रहा है कि गोडार्ड तो वो किससे जुड़े हुए हैं? मनोरंजन। गोडार्ड जो है मनोरंजन सिद्धांत से जुड़े हुए हैं। बकेरिया जो है यह शास्त्रीय सिद्धांत से जुड़े हुए हैं। कोहेन जो है ये उपसंस्कृति से जुड़े हुए हैं। और हावर्ड और बेकन हो गए आपके संकेतन सिद्धांत से। अगर मान लीजिए सब आपको नहीं भी आते, एक दो भी आता है तो आप उसको सही कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 52 पूछा जा रहा है कि व्यक्ति की भूमिका परिलक्षित होती है, कहाँ पे होती है? तो उसे की गई प्रत्याशाओं के समुच्चय में परिलक्षित होती है। नेक्स्ट है मुस्लिम विवाह, मुस्लिम विधि के अनुसार मेहर क्या होता है? मेहर किसको कहते हैं? तो वो वधु शुल्क है जो कि विवाह के समय दिया जाता है, वर पक्ष की ओर से इसको मेहर बोला जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी एक जाति है? तो जाति के बारे में बोला जा रहा है कि कौन सी एक जाति के अंतर्गत आती है, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा शूद्र। क्वेश्चन नंबर 55 है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक समुदाय का आवश्यक अभिलक्षण नहीं है? समुदाय का आवश्यक अभिलक्षण नहीं की बात की जा रही है तो स्थिर सरकार हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 56 कि निम्न में से कौन सा मुद्दा रामकृष्ण मुखर्जी से संबंधित नहीं है? तो रामकृष्ण मुखर्जी से उनका सामाजिक मूल्य जो है ये संबंधित नहीं है, क्योंकि सामाजिक मूल्य का जो मुद्दा है ये रामकृष्ण मुखर्जी जी ने नहीं दिया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 57 पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस समाजशास्त्री ने संप्रदायवाद के छह आयामों का उल्लेख किया है? तो टी के उम्मान जी जो थे उन्होंने संप्रदायवाद के छह आयामों के बारे में बात की थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 58 कि भारत में 1961 का वर्ष इसलिए प्रसिद्ध है कि इस वर्ष में एक अधिनियम पारित हुआ था जिसका संबंध किससे था? तो उसका संबंध किससे था? 1961 का दहेज के निषेध से। किससे था? दहेज के निषेध से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 59 पूछा जा रहा है कि इन निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? आपको सही नहीं कि पूछा जा रहा है। तो मानव समूह जो है ये मैक्स वेबर, ये क्योंकि संदर्भ समूह का आर के मटन हो जाएगा, प्राथमिक समूह का कूले हो जाएगा, बाह्य समूह का बाह्य आंतरिक समूह का हो जाएगा समरण, ठीक है। लेकिन मानव समूह के बारे में जो बात है ये मैक्स वेबर नहीं करते हैं, बल्कि मानव समूह के बारे में जॉर्ज होमांस करते हैं, ठीक है। कौन करते हैं? जॉर्ज होमांस बात करते हैं, ये चीज़ को ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है कि इलियट के अनुसार सजा से सशस्त्र आज़ादी को क्या कहते हैं? सजा दिया है लेकिन सशस्त्र आज़ादी दिया है तो उसको बोला जाता है पैरोल बोला जाता है। क्या बोला जाता है? सजा, सजा से सशस्त्र आज़ादी को पैरोल कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 61 पूछा जा रहा है कि निम्न में से कौन सा सामुदायिक जीवन का आधार नहीं है? सामुदायिक जीवन का आधार नहीं के बारे में अगर बात की जाए तो सामान्य चिंतन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सामान्य चिंतन। क्वेश्चन नंबर 62 पूछा जा रहा है कि भूमिका और प्रतिष्ठा यह होते हैं अक्सर अत्यधिक, क्या होते हैं? तो ये अत्यधिक अनुपूरक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 63 कि विज्ञान अगस्त कॉम्ट की विज्ञान परंपरा में निम्न में से कौन सबसे पहले आता है? तो जो विज्ञान का जो पदानुक्रम किया गया था उनका, तो उसमें सबसे पहले कौन सा विषय आता है? आपका गणित आएगा, उसके बाद खगोल शास्त्र, उसके बाद भौतिक शास्त्र, फिर रसायन शास्त्र, फिर समाज शास्त्र। उसके बाद अगर कोई सब्जेक्ट आता है तो फिर वो नीति शास्त्र हो जाएगा, वो अगर नया कोई सब्जेक्ट आता है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 64 पूछा जा रहा है कि भारत में प्राचीर विहीन कारागार किसने संस्थापित किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा संपूर्णानंद हो जाएगा। क्या हो जाएगा? संपूर्णानंद हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 65 पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किसने समाज को तीन वर्गों यथा योद्धा, कलाकार एवं शासकों में विभाजित किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्लेटो महोदय। आपका क्वेश्चन नंबर 66 पूछा जा रहा है, यहाँ पे पुस्तकें दिए गए उसके लेखक दिए गए हैं। तो सोशल चेंज पुस्तक किसकी हो जाएगी? आपका आर्गवन की। The Indian peasant uprooted Margaret Mead, the Polish peasant आपका थॉमस और जनांकी हो जाएगा, और कल्चरल चेंज ये किसका हो जाएगा? सोरोकिन का हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 67 पूछा जा रहा है कि दुर्खिम ने किस जनजाति का विस्तृत अध्ययन कर टोटम वाद की अवधारणा को विकसित किया था? तो दुर्खिम ने कौन से जनजाति का अध्ययन किया था? तो अरुंटा जनजाति का कहाँ पे अध्ययन किए थे? तो वो ऑस्ट्रेलिया के अरुंटा जनजाति का अध्ययन किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 68 पूछा जा रहा है कि आकस्मिक अपराधी वह होता है जो, आकस्मिक अपराधी हम किसको कहेंगे? जो कि आपका अवसर मिलने पर कभी-कभी अपराध करता है, उसको हम आकस्मिक अपराधी कहते हैं।
क्वेश्चन नंबर 69 है कि भारत में सामाजिक परिवर्तन के संदर्भ में ब्राह्मणीकरण की अवधारणा किसने दी थी? तो ब्राह्मणीकरण की अवधारणा एम एन श्रीनिवास जी के द्वारा दिया गया था, जो, जो फिर बाद में उन्होंने उसी अवधारणा को संस्कृति नाम दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवेंटी पूछा जाए कि जादू विज्ञान की दोगली बहन है, ये किसने कहा है? तो फ्रेजर महोदय हो जाएगा। नेक्स्ट है कि होकार्ट और सेनाट ने जाति की उत्पत्ति के किस सिद्धांत का से संबंधित है? तो होकार्ट और सेनाट जो है वो जाति के आपका धार्मिक सिद्धांत से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू पूछा जा रहा है कि हिंदू समाज में आश्रम व्यवस्था को मानसिक तथा नैतिक आधार प्रदान करने वाले संस्था ही पुरुषार्थ है, ऐसा किसने कहा है? तो पी एन प्रभु जी के द्वारा बोला गया है। नेक्स्ट है सेवेंटी नंबर की एक बच्चे का विद्यालय से खिसक जाना क्या कहलाता है? अगर वो विद्यालय से भाग रहा है तो वो उसको क्या बोला जाता है? उसको पलायनशीलता बोला जाता है। ये सब कॉमन सेंस का क्वेश्चन है जो कि आप लोग गलत नहीं करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सभ्यता का अंग नहीं है? तो सभ्यता का अंग क्या हो जाएगा? कविता और संगीत, ये सभ्यता का अंग नहीं होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर हमारा सेवेंटी फाइव पूछा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव है कि निम्नलिखित विद्वानों में से किसने ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य में हिंदू परिवारों का अध्ययन किया था? अगर भारत की बात की जा रही है तो वो कौन क्या हो जाएंगे जो जिन्होंने अध्ययन किया था? तो इरावती कर्वे किए थे। किन्होंने किया था? इरावती कर्वे ने इंडियन सोसाइटी अपनी जो पुस्तक थी उसमें उन्होंने इसके संदर्भ में बात की थी। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स पूछा जा रहा है कि बोगर ने अपराध की प्रकृति के आधार पर अपराधों को कितनी श्रेणियों में बांटा था? तो उन्होंने इसके चार श्रेणियों में से विभाजित किया था। वे चार श्रेणियां कौन कौन सी थी? आर्थिक अपराध, यौन संबंधी अपराध, राजनीतिक अपराध और विधिक अपराध। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन पूछा जा रहा है कि संस्कृति संकुल विभिन्न कालों में विकसित होकर अन्य भागों में प्रसारित होते रहे हैं, इस प्रसादवाद के समर्थक कौन है? तो इस प्रसादवाद के समर्थक आपका गेवनर और एकर एंकरमैन, ये दोनों ही हो जाएंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट पूछा जा रहा है कि सममिति परिवार की अवधारणा किसने प्रतिपादित की थी? तो यंग और विलमार्ट ने प्रतिपादित की थी। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन है कि निम्नलिखित में से कौन सा उपागम गरीबी उन्मूलन, कल्याण और निष्पक्षता पर तैयार कार्यक्रमों को सम्मिलित करता है? तो कौन सा हो जाएगा? विकास में महिलाएं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एटी कि निम्नांकित में किसने जनजातियों की समस्याओं के लिए राष्ट्रीय उद्यान, कुछ भी नहीं पढ़ना होगा, राष्ट्रीय उद्यान दिख गया इसका मतलब ये हो जाएगा वेरियर एल्विन, उतना आपको कीवर्ड खाली पकड़ के रखना होगा। क्वेश्चन नंबर एटी वन है कि हिंदू विवाह के निम्नलिखित कौन सा प्रकार उत्कृष्ट कोटि का विवाह नहीं माना गया? तो जो गंधर्व विवाह है उसको नहीं माना गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एटी टू, ग्रामीण क्षेत्रों में शक्ति के विकेंद्रीकरण के संदर्भ में किसने कहा है कि यह स्वीकार किया कि लोकतंत्र विकेंद्रीकरण के बिना सफल नहीं हो सकता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा बी मेहता ने कहा है। किसने कहा है? वी मेहता ने ऐसा कहा है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 83 की SOCIOLOGY दो शब्दों सोसियस प्लस लोगस से बना है। सोसियस और लोगस, तो लोगस किस भाषा का है? तो एलजी वाला फॉर्मूला यूज कीजिएगा, तो लोगस जो है यूनानी भाषा का शब्द है। नेक्स्ट है कि धर्मनिरपेक्षीकरण का अर्थ है, धर्मनिरपेक्षीकरण का क्या अर्थ हो जाएगा? तो सभी धर्मों का समान सम्मान देना, इसको धर्मनिरपेक्षीकरण कहा जाता है। सांस्कृतिक विलंबना किसने दी है? तो आर्यभट्ट ने दी है। एक स्त्री का विवाह उसके देवर या जेठ के साथ होता है तो उसको क्या बोला जाता है? उसको लेविरेट बोला जाता है। देवर के साथ या जेठ के साथ होगा, स्त्री का हो रहा है तो लेविरेट बोला जाएगा, और पुरुष का अगर उसकी पत्नी के बहन के साथ हो रहा है तो सोरोरेट बोला जा रहा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 87 पूछा जा रहा है कि सामाजिक अनुसंधान में सर्वप्रथम सर्वेक्षण विधि का प्रयोग किसने किया था? सामाजिक अनुसंधान में सबसे पहले तो चार्ल्स बूथ ने किया था, ठीक है, चार्ल्स बूथ ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, महुआ में संयुक्त परिवार की संरचनात्मक एवं प्रकार्यात्मक एकता का अध्ययन किसने किया था? तो महुआ क्षेत्र में आईपी देसाई ने अध्ययन किए थे। ग्रामीण भारतीय समाज के परिप्रेक्ष्य में सार्वभौमिकरण, स्थानीयकरण की प्रक्रियाओं का अध्ययन किनके द्वारा किया गया था? तो मैकिम मैरियट जी के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट है कि 1876 में अमेरिका के येल विश्वविद्यालय में समाजशास्त्र का अध्ययन किसने किया था? तो येल विश्वविद्यालय का अगर नाम आएगा तो किसने अध्ययन किया था? सम, समनर महोदय ने किया था, ठीक है। नेक्स्ट, इनमें से कौन सी भारत की मातृवंशीय जनजाति है? तो अभी हम लोगों ने देखा कि भारत की मातृवंश जनजाति के अंतर्गत आपका खासी, गाड़ो, नायर ये सभी आ जाएंगे। नेक्स्ट है कि किसने अनु नातेदारी का अनु शब्द को गढ़ा? नातेदारी का अनु ये लेवी स्ट्रॉस जी का गढ़ा हुआ है। संदर्भ समूह को सकारात्मक और तथा नकारात्मक संदर्भ समूह में किसने विभेदीकरण किया है? तो संदर्भ समूह की अगर बात की जा रही है तो किनके द्वारा? मर्टन जी के द्वारा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन एक समाज की विशेषता नहीं है? नहीं पूछा जा रहा है। तो समाज का अनुशासन रहता है, सहयोग और संघर्ष भी रहता है, समानता और भिन्नताएं भी रहती है, लेकिन एक विशेष उद्देश्य समाज का नहीं होता है, क्योंकि वो जो विशेष उद्देश्य है वो समिति का हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किसने सहयोग को प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक सहयोग में वर्गीकृत किया है? तो कौन हो जाएंगे? ग्रीन महोदय हो जाएंगे। नेक्स्ट है किसने विचलन के नामकरण सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? तो आपका वेकर महोदय हो जाएंगे। नेक्स्ट है संपूर्ण संस्था की अवधारणा किनके द्वारा दी गई है? तो इरविंग गॉफमैन, संपूर्ण संस्था इरविंग गॉफमैन। भूमिका पुंज में स्थायित्व यानी संघर्ष के संरचनात्मक कारकों का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो मर्टन हो जाएंगे। किस जनजाति को हिंदू बन जाना एक उदाहरण है? किसी जनजाति का अगर हिंदू बन जाता है तो वो किस चीज़ का उदाहरण होगा? तो उसको हम लोग संस्कृतिकरण कहते हैं, ठीक है। और आज का जो लास्ट क्वेश्चन है वो कि मादक द्रव्य है, मादक द्रव्य हम किसको कहते हैं? तो वैध वैध जो मादक द्रव्य है उसका दुरुपयोग, अवैध मादक द्रव्य का उपयोग, तो ये दोनों ही इसके राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। ये हो जाएंगे। तो आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आउट ऑफ हंड्रेड आप लोग के कितने मार्क्स बन रहे हैं। और अगर आपको क्लास हेल्पफुल लगे तो ज़रूर इसे एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके रखिए, क्योंकि जैसे ही क्लास अपलोड होगी तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि नेटवर्क प्रॉब्लम के के कारण एट द टाइम अपलोड नहीं हो पाता है, तो आप लोग बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करके रखिए। तो इसी प्रकार से आप लोग मेरे चैनल के साथ बने रहिए। आप सभी का धन्यवाद।